नमस्कारम। आज मैं आपको एक ऐसे आयुर्वेदिक तेल के बारे में बताऊंगा जो कि आप सा आपके घर में पड़ी हुई सुंदरता बढ़ाने वाली सारी क्रीम, मॉइस्चराइजर्स और तरह तरह की चीज़ों को पीछे कर देगा, क्योंकि ये आयुर्वेदिक तेल हमारे ऋषियों का फार्मूला है। इसको हम कहते हैं kumkumadi tailam. कुमकुमादि मतलब जो बना हो केसर से, खाली केसर नहीं, केसर के अलावा भी इसमें पच्चीस जड़ी बूटियां और हैं, जिसमें लाल चंदन, सफ़ेद चंदन, चमेली, ऐसे बहुत सारी औषधियों का एक्सट्रैक्ट इसमें आ जाता है तेल में, क्योंकि उस उन औषधियों के साथ इसको उबाला जाता है। इसमें फिर दूध भी होता है। तो कुल मिलाकर के आप अगर क्रीम पर पैसे खर्च कर रहे हैं, हालांकि ये <laughs> ज़रूरत नहीं होती इन सब चीज़ों की बहुत, लेकिन फिर भी ये ज़माना दिखावे का है और जो चीज़ दिखती है वही बिकती है। तो लोग चाहते हैं कि हम, मार्केट में डिमांड भी है कि हम बस खूबसूरत दिखें, हमें ऐसी चीज़ें दिखाओ बताओ जो इसमें हमारी हेल्प कर दें। फिर कई बार कई लोग इन्हीं आपकी ज़रूरतों का गलत फ़ायदा उठा के आपको ऐसी घटिया या उल्टी सीधी चीज़ें दे देते हैं, जिससे आप बाद में अपने शरीर का भी नुकसान कर लेते हैं और अपने पैसे का भी। तो क्यों ना ayurveda में ही रह करके हम अपने स्वास्थ्य को, अपनी सुंदरता को बरकरार रखें। तो ये kumkumadi tailam आपकी मदद करेगा। kumkumadi tailam को कुमकुमादी तैल भी बोल देते हैं। तो ये करना क्या है, ये बना बनाया मिल जाएगा आपको ayurveda के हर स्टोर पे या ऑनलाइन भी उपलब्ध रहेगा, रहता है। अगर कोई भी आयुर्वेदिक जैसी आप चीज़ मैं बोलता हूँ लो, उसको लेने से पहले एक चीज़ उसकी कंपनी पे नज़र मार लेना, क्या ये ayurveda के ट्रेडिशनल नॉर्म्स को पूरा कर रही है या फिर सिर्फ बस लेबल लगा करके चिप दे रही है। तो ये आपको देखना है, आप जागरूक ग्राहक बनिए। तो इसका आपको यूज़ कैसे करना है वो मैं बता देता हूँ। आपको दो चार पाँच बूंदे लेकर के बस इसी तरह मालिश करनी है एक दो मिनट। बाकी क्रीम को भी आप थोड़ा बहुत तो रब करते ही हैं, तो इसको थोड़ा ज़्यादा कर लीजिएगा। तो ये जहाँ जहाँ आपको कोई ब्लेमिशेस दिखें, जहाँ जहाँ आपको कोई फ्रैकल्स दिखें, यानी कईयों के आ जाते हैं काले काले ऊपर सारी परत आ जाती है स्किन की, जल गई जैसे, या किसी किसी के एक्ने हो जाते हैं, पिंपल्स हो जाते हैं, तो आप रेगुलर अपने चेहरे पे मालिश करते हैं अगर, तो चेहरे की सुंदरता भी बढ़ेगी, नेचुरल मॉइस्चराइज़र का भी ये काम कर देगा और इसका नुकसान कोई नहीं है। हाँ, ऑयली स्किन वाले को थोड़ा कम लगाना होता है, बहुत लाइट सा, लेकिन ड्राई स्किन वाले को तो ज़्यादा भी लगाएगा तो वो रब करके। ऑयली स्किन वाला दस पंद्रह बीस मिनट आधे घंटे बाद इसको उतार सकता है, धो सकता है चेहरा।
जो ड्राई स्किन वाला वो तो चाहे रात लगा के सो जाए, चाहे सुबह उठ के नहाए तो उतर जाए, तो वो तो भी दिक्कत नहीं है। और जिनकी स्किन है ही ड्राई उनके लिए भी मददगार है। या जिनका चेहरा धूप में घूम घूम करके काला हो गया, या बचपन से देखो जो परमात्मा ने रंग दिए हैं आपको भी पता है, उसमें पूरी तरह से तो उस चीज़ को नहीं आप नकार सकते, पर फिर भी जिनकी कम्प्लेक्शन थोड़ी डार्क है वो चाहते हैं कि एक शौक आ गया कि मुझे भी थोड़ा सुंदर दिखना है। हालांकि मेरा एक हर बार लोगों को यही निवेदन रहता है कि ब्यूटीफुल हो आप या नहीं हो, इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ेगा ज़्यादा देर तक। आप ड्यूटीफुल बनो, जो ड्यूटीफुल रहेगा वो ब्यूटीफुल दिखेगा ही, चाहे फिर वो काला हो गोरा हो। भगवान कृष्ण भी काले थे, लेकिन वो अपने उन्होंने अपने अंदर गुणों को धारण किया, तो जो गुणों को धारण करेगा उसके पीछे दुनिया लग जाती है। फिर भी सुंदरता की बात चल रही थी तो मैं कह दूं, जैसे कईयों के गर्दन पे मोके हो जाते हैं, उसको वाट बोल देते हैं, थोड़े मस्से हो गए, यहाँ काले काले ब्लैक हेड्स बोल देते हैं, उसको मालिश अच्छे से करके बाद में भाप ले लो। या यहाँ काली तिल्ली आ गई चेहरे पे, इस तरह से रिंकल्स, झाइयाँ, दाग, छोटे मोटे चेहरे की सुंदरता के से रिलेटेड जो छोटे मोटे आप इश्यूज होते हैं वो सारे इस तेल में तेल के यूज़ करने से ठीक हो जाते हैं। हर चीज़ की अपनी एक लिमिट है। अगर आपने बाहर से इसको मालिश कर लिया, आपको अंदर से भी डाइट लेनी पड़नी है वैसी ही, तब वो डबल असर आएगा, तब वो प्रॉपर असर आएगा। पर फिर भी अगर आप कोई क्रीम का अल्टरनेट ढूंढ रहे थे तो ayurveda में kumkumadi tailam आपके लिए बिल्कुल सही है। हाँ, इसको खाने के लिए भी प्रयोग किया जा सकता है। आप दूध पीने लगे हैं रात को तो आधा चम्मच पी लिया तो भी कोई चक्कर नहीं है। उसमें कई बार ऑयली स्किन को बाहर लगाना अच्छा नहीं रहता, तो अंदर पी लिया दूध के साथ तो वो बहुत अच्छा रह गया, उसने एंटी एजिंग काम कर देना है आपको। फिर इसके अलावा जैसे कोई व्यक्ति नाक में डाल ले दो दो तीन तीन बूंद सुबह नस्से की तरह प्राणायाम से पहले, तो भी अच्छा है। इसने उसने भी फेस पे ग्लो देना है, फेस की चमक बढ़ानी है। फिर इसको भाप लेने लगे हो तो भाप में डाल लिया, क्योंकि मैंने भी कहा कि ऑयली स्किन वालों को ज़्यादा लगाना लगाना कई बार नहीं भी अच्छा लगता, उनको फिर वो दिक्कत करता है, ऑयल है ना ये भी, तो उनको हम भाप वाले तेल में डलवा के भाप देने को बोल देते हैं। तो ये तमाम इसके तरीके थे लेने के। रेगुलर आप पूछ सकते हैं कितनी देर लें, कितनी देर बाद बंद करें, तो कोई इसका वो लिमिट नहीं है। आपका शौक़ है आप इसको रेगुलर लो, आपका शौक़ बीच में कभी मिस हो जाए कोई दिक्कत नहीं। तो ये kumkumadi tailam आपकी स्किन के लिए, स्किन टोन को इम्प्रूव करने के लिए, धूप में जो घूमते हैं उनके लिए एक प्रोटेक्शन का काम करेगा, और टैनिंग के लिए, और एक तरह से एंटी एजिंग ये तेल है। तो आज की वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। अगली वीडियो में फिर एक नई औषधि या कोई नई जानकारी लेकर के आप सबके बीच आऊँगा। आज के लिए फ़िलहाल इतना ही। नमस्कार।